Hello guys, welcome back to the simple snip code. My name is Rahul and आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं write a Python program to find the number is perfect number or not. So start करते हैं वीडियो को। तो कोड लिखने से पहले हम जान लेते हैं कि इस क्वेश्चन का हमारा input, output and logic part क्या है। ओके, बट सबसे पहले हम जानते हैं कि what is perfect number. Okay, अगर हमें मालूम ही नहीं रहेगा कि ये Perfect Number होता क्या है तो हम उसके लिए क्या ही कोड लिख पाएंगे, राइट। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि Perfect Number होता क्या है। ओके, तो मैं एक एन वेरिएबल ले रहा हूँ और उसमें मैं डाल रहा हूँ सिक्स। ओके, तो मैं बोल मैं यहाँ पे जानता हूँ कि जो मेरा सिक्स है वो सिक्स एक Perfect Number है। ओके, अभी वो सिक्स Perfect Number कैसे है मैं वो, वो एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, सबसे पहले हमें क्या करना है कि वन से नंबर स्टार्ट करना है, जस्ट लाइक वन टू थ्री, और हमें कहाँ तक जाना है, एन माइनस वन तक जाना है। ओके, मीन्स हम इसमें कहाँ तक जाएंगे, one two three four and five. Okay, हमें पूरा सिक्स नहीं लेना है, एन माइनस वन तक जाना है। ओके, तो ये हो जाएगा मेरा एक वैल्यू हो जाएगा। ओके, मैं इसको अभी ले लेता हूँ आई। ओके, तो हमारा आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, one two three four five हो जाएगा। ओके, तो हमें चेक करना है कि जो नम का वैल्यू है वो डिवाइड बाय वन, तो हमें सबसे एक एक बार सबसे चेक करना है। ओके, अगर जो एन का वैल्यू है अगर वो divide by one equal to equal to zero होता है, और तो अगर अगर डिवाइड होने के बाद अगर वो नंबर ऐड होता है, अगर ऐड होने के बाद वो एन से मैच होता है तो ऐसे नंबर को हम बोलते हैं Perfect Number. ओके, तो अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे लाइक मैंने सिक्स ले लिया, राइट। तो मैं अगर सिक्स में सबसे पहले मुझे आई की वैल्यू वन मिल जाएगी, राइट। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि जो मैं चेक करूँ कि जो मेरा सिक्स है अगर वो modulus by one modulus by one equal to equal to zero आता है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो मेरा six is modulus by one equal to equal to zero हो जाएगा। ओके, तो मैं क्या करूँ कि वन को यहाँ पे ऐड कर दूंगा। ओके, एंड उसके बाद मैं चेक करूँगा टू के साथ। ओके, तो क्या करूँगा कि जो six is modulus by two equal to equal to zero होता है, हो रहा है। ओके, तो मैं इसको भी टू से मैं प्लस कर दूंगा, वन में प्लस कर दूंगा। ओके, एंड मैं चेक करूँगा थ्री के साथ। ओके, मैं चेक करूँगा six is modulus by three is equal to equal to zero हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे मेरा जो हो जाएगा हो जाएगा थ्री हो जाएगा। ओके, एंड मैं फोर्थ चेक करूँगा, फोर्थ अगर मैं चेक करूँगा कि जो मेरा सिक्स है is modulus by four equal to equal to zero हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो इसको मैं कैंसिल कर दूंगा, इसको मैं ऐड नहीं करूँगा, राइट। एंड मैं चेक करूँगा फाइव के साथ कि जो मेरा फाइव है, जो सिक्स है वो modulus by five equal to equal to zero हो रहा है। ओके, नहीं हो रहा है यहाँ पे भी मेरा, तो मैं इसको ऐड नहीं करूँगा। ओके, अगर जो मेरे पास अभी मेरे पास नंबर क्या बच रहा है one plus two plus three, अगर मैं इसको ऐड करूँ तो मेरे पास आ जा रहा है सिक्स। ओके, तो आप लोग देख सकते हैं मेरे पास डिवाइड मीन्स नंबर्स को डिवाइड होने मॉडुलस होने के बाद वो नंबर को मैं ऐड करूँगा, अगर वो नंबर दोनों मैच हो जाता है तो ऐसे नंबर होते हैं हमारे Perfect Number. तो ये था हमारा इस क्वेश्चन का input and output part, means logic part भी। ओके, तो मैं काम करता हूँ, इस पार्ट को मैं अभी थोड़ा सूडो कोड में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ। ओके, सबसे पहले हमें क्या करना है कि एक यूज़र से नंबर इनपुट ले लेना है। जस्ट लाइक मैंने ले लिया नम, फिर मैं अभी के लिए मैं ले रहा हूँ सिक्स। ओके, एंड उसके बाद मुझे क्या करना है कि मैं एक लूप चलाऊँगा, और मैं लूप क्यों चला रहा हूँ कि मुझे नंबर कहाँ से स्टार्ट करना है, वन से लेके एन माइनस वन तक चलाना है। ओके, तो यहाँ मैं सेम करूँगा, मैं लिखूँगा फॉर।
आई इन रेंज, और मुझे रेंज कहाँ से स्टार्ट करना है, वन से लेके, और मेरा रेंज कहाँ पे एंड होना चाहिए, नम तक। ओके, जो मेरा फॉर लूप है वो ऑलरेडी एन माइनस वन तक ही चलता है। ओके, तो यहाँ पे मैं ले लिया फोर वन से लेके नम तक। ओके, एंड उसके बाद मुझे क्या करना है कि एक अंदर कंडीशन लगाना है कि जो मेरा नम है इस मॉडुलस बाय आई अगर equal to equal to zero होता है, ओके, तो ऐसे कंडीशन में क्या कर दूंगा कि एक मैं इफ कंडीशन में आऊँगा, मैं लिखूंगा result is equal to result plus, और मैं क्या प्लस कर दूंगा अपने आई को। ओके, एंड मैं लास्ट में अपने प्रिंट कर दूंगा रिजल्ट वेरिएबल को, राइट। और यहाँ पे मैंने रिजल्ट वेरिएबल लिया है तो मुझे इसको ऊपर इनिशलाइज भी करना पड़ेगा जीरो से। ओके, तो ये था हमारा इस क्वेश्चन का कोड है, ये सूडो कोड टाइप का है। ओके, तो एक काम करता हूँ मैं इसको अभी ड्राई रन करता हूँ, आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ कि एक्चुअली में ये वर्क कैसे कर रहा है। ओके, सब सबसे पहले मुझे क्या मिल जाएगी, जो नम का वैल्यू है वो मुझे मिल जाएगा सिक्स, राइट। एंड उसके बाद मुझे मिल जाएगा रिजल्ट वैल्यू, रिजल्ट की वेरिएबल, एंड रिजल्ट का वेरिएबल मेरे को मिल जा रहा है जीरो। ओके, एंड उसके बाद मुझे आई का वैल्यू मिल जाएगा वन। ओके, एंड मैं चेक करूँगा कि जो मेरा इफ जो मेरा सिक्स है अगर वो modulus by one equal to equal to zero आता है, ओके, तो यहाँ पे मेरा आ जाएगा, मीन्स मैं इफ कंडीशन के अंदर आऊँगा, मैं इफ कंडीशन के अंदर आऊँगा तो मैं लिखूँगा result is equal to result plus, तो जीरो प्लस और आई क्या हो जाएगा मेरा वन। ओके, तो मेरा रिजल्ट का अभी अपडेटेड वैल्यू क्या हो गया है, वन हो चुका है, राइट। एंड उसके बाद मैं जाऊंगा सेकेंड बार लूप में। ओके, एंड सेकेंड बार मेरा जो नम का वैल्यू है वो सेम है। ओके, बट जो मेरा रिजल्ट वेरिएबल है उसका वैल्यू अपडेट होके हो चुका है वन, राइट। एंड जो मेरा लूप है मैं सेकेंड बार सेकेंड टाइम लूप में जाऊंगा और मेरा आई का वैल्यू टू हो जाएगा। ओके, एंड मैं चेक करूंगा कि जो मेरा इफ जो मेरा सिक्स है अगर modulus by two equal to equal to zero होता है, ओके, तो ये भी मेरा कंडीशन ट्रू हो जाएगा। एंड जैसे ही कंडीशन ट्रू होता है तभी मैं अपने रिजल्ट वेरिएबल में आऊँगा और मैं लिखूंगा result is equal to result plus result plus I, तो वन प्लस टू हो जाएगा। ओके, तो अभी मेरा रिजल्ट का वैल्यू अपडेट होके हो चुका है थ्री, राइट। एंड इसके बाद जो मेरा लूप है वो थर्ड टाइम चलेगा। ओके, एंड थर्ड टाइम मेरा जो नम का वैल्यू है वो सेम ही रहेगा, राइट। एंड जो मेरा रिजल्ट का वैल्यू है वो अपडेट होके हो चुका है three, right. And after that मुझे क्या मिल जाएगा, आई, आई का वैल्यू मेरा अभी थर्ड टाइम जाएगा तो आई का वैल्यू थ्री मिल जाएगा, ठीक है। एंड उसके बाद मैं आई का वैल्यू मैं जाऊंगा इफ कंडीशन के अंदर और मैं चेक करूँगा कि जो मेरा नम है वो मॉडुलस बाय आई है, अगर equal to equal to zero होता है तो यहाँ पे जो मेरा कंडीशन ट्रू हो जाएगा, तो मैं आ जाऊँगा अपने इफ, इफ लूप में, अरे अरे सॉरी इफ कंडीशन में, और मैं चेक करूँगा कि जो मेरा result is equal to result plus result का वैल्यू क्या है मेरा थ्री, और मैं इसको प्लस करूँगा किससे, आई से। ओके, तो थ्री प्लस थ्री हो जाएगा मेरा, हो जाएगा सिक्स। ओके, एंड इसके बाद जो मेरा लूप है वो फोर्थ टाइम चलेगा और जो मेरा नम का वैल्यू है वो सेम ही रहेगा सिक्स, बट जो मेरा रिजल्ट वेरिएबल है उसका वैल्यू अपडेट होके हो चुका है सिक्स और जो मेरा आई है वो फोर टाइम जाएगा। ओके, एंड मैं चेक करूँगा कि जो मेरा इफ़ जो मेरा नम नम क्या है मेरा six is modulus by four equal to equal to zero. Okay, but यहाँ पे जो मेरा अगर मैं मॉडुलस करूँ तो मेरा पास रिटर्न करेगा टू, तो मैं चेक करूँगा जो two equal to equal to zero नहीं होगा। ओके, तो मैं अपने इफ़ जो मेरा इफ़ कंडीशन है मैं उसके अंदर नहीं जाऊँगा। ओके, एंड मैं फिफ्थ टाइम लूप चलाऊँगा, मैं जो लूप है वो फिफ्थ टाइम चलाऊँगा और मेरे पास जो वैल्यू है वो सेम ही रहेगा, बट आई का वैल्यू अपडेट होकर हो जाएगा फाइव, जो मेरा लूप है वो वो फिफ्थ टाइम चलेगा। ओके, एंड मैं अगेन चेक करूँगा कि जो मेरा इफ़ जो मेरा सिक्स है modulus by five equal to equal to zero हो रहा है। ओके, बट आप लोग देख सकते हो इधर पे भी जो मेरा कंडीशन अगर मैं इसको मॉडुलस करूँ तो मेरे पास वन आ जाएगा। अगेन मैं चेक करूँगा कि जो मेरा one equal to equal to zero नहीं हो रहेगा। ओके, तो मैं अगेन मैं इफ़ रिजल्ट वेरिएबल में नहीं जाऊँगा। ओके, एंड जो मेरा सिक्स टाइम तो लूप चलेगा नहीं क्योंकि जो मेरा लूप है वो एन माइनस वन यानी फाइव तक ही चलेगा। ओके, एंड लास्ट में मैं प्रिंट कर दूंगा अपने रिजल्ट वेरिएबल को। ओके, तो आप लोग देख सकते हो लास्ट बार मेरे मेरे रिजल्ट वेरिएबल में क्या स्टोर है सिक्स। ओके, मैं सिक्स को प्रिंट कर दूंगा। ओके, तो आप लोग देख सकते हो मुझे मिल जाएगी जो मेरा सिक्स है वो एक Perfect Number है। ओके, और, और मुझे मिल जाएगा सिक्स। ओके, एंड मुझे जैसा सिक्स मिलता है मैं जाऊंगा अपने इफ़ लूप में, मैं चेक करूंगा कि जो मेरा six equal to equal to num है। ओके, तो आप लोग देख, देख सकते हो कि जो मेरा सिक्स है वो नम के इक्वल है। ओके, तो मीन्स जो मेरा नंबर है वो Perfect Number है। ओके, और मैं एल्स लगा दूंगा कि अगर ऐसा नहीं होता है, मैच नहीं होता, तो मैं लिख दूंगा नॉट Perfect Number. ओके, तो ये था हमारा इस क्वेश्चन का input output and logic part. Okay, तो जो हमारा ये कोड है मैं अभी ट्राई करता हूँ कि वाले पार्ट को मैं कन्वर्ट करता हूँ अपने पाइथन कोड में। ओके, बस लास्ट में हमने एक लास्ट में एक और एक इफ़ और एल्स कंडीशन लगा दिया है। ओके, तो मैं जाता हूँ अपने पाइथन कोड में, वी एस वी एस कोड में और कन्वर्ट कर रहा हूँ। ओके, तो मैं आ गया अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने ऑलरेडी पाइथन कोडिंग के प्लेलिस्ट में अप्रॉक्स हंड्रेड प्लस वीडियो बना चुका है। ओके, अगर आप लोग का आपका लॉजिक स्ट्रॉन्ग करना है तो आप लोग मेरा ये वाला प्लेलिस्ट जाके चेकआउट कर सकते हो। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। ओके, तो सबसे पहले मैं कंट्रोल एन से न्यू फाइल लेता हूँ एंड फाइल को मैं सेव कर रहा हूँ अपने डॉक्यूमेंट और पाइथन में, और फाइल का नाम मैं देता हूँ perfect number dot P Y. Okay, सबसे पहले मुझे क्या करना है कि एक यूज़र से नंबर इनपुट लेना है, तो मैं लिखता हूँ num is equal to int input function और मैं उसके अंदर एक स्ट्रिंग प्रिंट करूँगा that is enter a number.
ओके एंड उसके बाद मुझे क्या करना है कि मुझे फॉर लूप चलाना है। मुझे मैं लिखूँगा फॉर जो मेरा आई है वो रेंज स्टार्ट होना चाहिए वन से और ख़त्म होना चाहिए नम पे। ओके एंड उसके बाद मैं फॉर if for loop में आ जाऊँगा और मैं चेक करूँगा कि जो मेरा इफ़ जो मेरा नम है इस modulus by I equal to equal to zero हो रहा है। ओके अगर ऐसा होता है तो मैं क्या करूँगा, result is equal to result plus I कर दूँगा। ओके तो अभी मैंने यहाँ पर रिजल्ट वेरिएबल तो ले लिया है। ओके तो मुझे ऊपर रिजल्ट वेरिएबल को इनिशलाइज करना पड़ेगा ज़ीरो से, राइट। एंड मैं इसको इनिशलाइज कर दूंगा और लास्ट में मैं प्रिंट कर दूंगा अपने रिजल्ट वेरिएबल को कि जो मेरा रिजल्ट है तो मुझे रिजल्ट मिल जाएगा। ओके एंड आफ्टर दैट मैं क्या करूँगा कि चेक करूँगा कि जो मेरा रिजल्ट है is equal to is equal to num हो रहा है। ओके अगर ऐसा होता है तो मैं प्रिंट कर दूंगा कि जो मेरा नंबर है वो एक Perfect Number है। ओके तो मैं लिखता हूँ number is perfect number. Okay and मैं एक एल्स कंडीशन लगा दूंगा, मैं लिख दूंगा एल्स और मैं प्रिंट कर दूंगा कि जो मेरा नंबर है वो इज़ not perfect number है। ओके एंड अब मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड रन करता हूँ मैं अपने टर्मिनल में। अब बेसिकली फाइल को यहाँ से भी रन कर सकते हो, रन पाइथन फाइल सिंबल से, बट मैं मैनुअल रन कर रहा हूँ। मैं लिखता हूँ python perfect number dot P Y. Okay तो मुझे बोल रहा है सिक्स, तो यहाँ पर नंबर मैं डालता हूँ सिक्स। आप लोग देख सकते हो मुझे मिल गया six is perfect number. Okay and मेरे पास एक और नंबर है just like twenty eight, twenty eight, twenty eight भी एक Perfect Number है, तो मैं लिखता हूँ ट्वेंटी एट। तो आप लोग देख सकते हो मुझे अगेन मिल गया twenty eight, twenty eight is a perfect number. अभी मैं कुछ भी एक रैंडम नंबर डालता हूँ, जस्ट लाइक मैंने रैंडम नंबर डाल दिया फाइव। ओके तो आप लोग देख सकते हो मुझे इस बार भी मिल गया आउटपुट कि five is not a perfect number. Okay तो हमारा जो कोड है वो, वो प्रॉपर वर्क कर रहा है। Okay so that's it for the video guys. अगर आपको ये कोड चाहिए तो इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हो। अगर आपको ये लॉजिक का पीडीएफ चाहिए तो इसका भी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हो। अगर आपको क्वेश्चन में कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मेरे मेल आईडी में पूछ सकते हो, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। अगर आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको नहीं समझ रहा है और आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बना दूँ तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं इस पर वीडियो ज़रूर बना दूंगा। सो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye.